इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Scodia SR 500 Tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल टाइप दो डायबिटीज मेलिटस के इलाज के लिए किया जाता है। यह रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है और इस प्रकार मधुमेह की गंभीर जटिलताओं को रोकता है। इसका उपयोग मासिक धर्म से संबंधित विकार के इलाज के लिए भी किया जाता है, जिसे महिलाओं में पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम यानी कि पीसीओएस के रूप में जाना जाता है। जी मचलना और पेट दर्द से बचने के लिए Scodia SR 500 Tablet भोजन के साथ लेना सबसे अच्छा है। अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए आपको इसे नियमित रूप से प्रत्येक दिन एक ही समय पर लेना चाहिए। आपको इस दवा को तब तक लेना बंद नहीं करना चाहिए जब तक कि आपका डॉक्टर इसकी सिफारिश न करे। आपकी जीवनशैली मधुमेह को नियंत्रित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है, इसलिए यह दवा लेते समय अपने चिकित्सक द्वारा अनुशंसित आहार और व्यायाम कार्यक्रम पर बने रहना महत्वपूर्ण है। इस दवा के सबसे आम Side effects में मतली, उल्टी, स्वाद में बदलाव, डायरिया, पेट में दर्द और भूख न लगना शामिल हैं। कुछ लोग हाइपोग्लाइसीमिया यानी कि निम्न रक्त शर्करा स्तर विकसित कर सकते हैं जब इस दवा को अन्य एंटीडायबिटिक दवाओं, शराब के साथ या भोजन छोड़ने पर लिया जाता है। इसे लेते समय अपने रक्त शर्करा के स्तर की नियमित रूप से निगरानी करें। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किडनी, लीवर या दिल की कोई समस्या है तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आपका डॉक्टर इसके साथ इलाज शुरू करने से पहले आपके किडनी फंक्शन टेस्ट की जांच करेगा। इसे लेते समय अत्यधिक शराब के सेवन से बचें क्योंकि इससे कुछ दुष्प्रभाव विकसित होने का खतरा बढ़ सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।